दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। धनु राशि वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3 June 2023 दिन शनिवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज आपकी आर्थिक स्थिति आपके अनुकूल रहने वाली है। आर्थिक लाभ के लिए आज आपको अच्छे मौके प्राप्त हो सकते हैं। व्यवसाय से संबंधित तथा बाहर के कंपनियों से संबंधित कार्यों में आज आपको अच्छा लाभ प्राप्त होने की संभावना पाई जाती है। इस समय बाहर से कामकाज को लेकर अच्छी यात्राएं भी हो सकती हैं जो आपके लिए लाभप्रद साबित होंगी। परिवार का माहौल खराब होने की भी संभावना आज पाई जाती है, इसलिए पारिवारिक स्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंध होना जरूरी होता है। आप साहसी तथा पराक्रमी व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं, इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रति अच्छी भावनाएं रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रयास करें। जी हाँ दोस्तों, आप यह मानकर चलिए कि यह समय पूर्ण रूप से आपके लिए है। बस आपको अपना अच्छा प्रदर्शन प्रत्येक क्षेत्र में देना होगा ताकि आप उसके परिणाम स्वरूप प्राप्त हुए हर सुख को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका आज मनोबल भी बढ़ेगा। साथ ही साथ उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को अभी थोड़ा और प्रयास करना जारी रखना होगा तथा प्रतीक्षा करनी होगी, क्योंकि फिलहाल उनके लिए अधिक अवसर दिखाई नहीं दे रहे। लेकिन हिम्मत हारने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती।
आप काफी उत्साह में रहेंगे और आप अपनी ऊर्जा के बल पर आज हर चुनौती का डटकर सामना भी करेंगे और उस पर आप सफलता भी प्राप्त करेंगे। यदि कोई लंबे समय से कर्ज चल रहा है तो आज उसे पूर्ण रूप से चुका पाने में भी आप सफल हो सकते हैं, जिससे आप सुकून भरी सांस लेंगे। आप परिवार को जोड़कर रखना चाहते हैं तो आपको अपने लिए जीवन में कुछ समझौतों के लिए तैयार रहना होगा, अन्यथा स्थितियां आपके नियंत्रण से बाहर भी रहेंगी। आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंधित समस्याओं को भी सुलझाना होगा और अपनी ओर से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए तैयार भी रहना होगा। या दोस्तों, साथ ही साथ आपका मनोबल और पूरी तरह से आपके काम पर समर्पण भाव आज आपके लिए नई उपलब्धियां लाएगा। आपकी थोड़ी सी मेहनत के भी भरपूर फल आपको प्राप्त होंगे। अतः आज आप समय का सदुपयोग करें। साथ ही साथ आज आपका शक्की स्वभाव आपके लिए कुछ परेशानियां पैदा कर सकता है। बच्चों पर ज्यादा अनुशासन रखना उनके लिए परेशानी खड़ी करेगा, इसलिए अपने स्वभाव में थोड़ा सा लचीलापन लाएं। माता पिता का सम्मान करें। कुछ मतभेद उत्पन्न भी हो सकते हैं, थोड़ा सावधान रहें, समझदारी से काम लें। अब दोस्तों बात करें आज आपकी LOVE लाइफ की, तो दोस्तों आपको बता दें आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो हालांकि यह समय आपके लिए ज्यादा अनुकूल नहीं है, तो आप सावधानी से काम लें। प्रेम मामलों के लिए यह समय मिला जुला साबित होगा। आपको बता दें, यदि आप अपने प्रियतम से विवाह करना चाहते हैं तो यह समय आपकी इस मुराद को पूरी कर सकता है। इसलिए यदि आप उनसे इस बारे में बात करना चाहेंगे तो आप अपने मन की बात उनके सामने रखेंगे तो वह इनकार नहीं कर पाएंगे। समय बहुत ही अच्छा रहेगा प्रेम संबंधों के लिए। साथ ही साथ आपको बता दें, यदि आप अपने प्रेमी प्रेमिका को प्रपोज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, या अपने मन की बात शेयर करना चाहते हैं तो भी वह कर सकते हैं। इसके लिए भी समय अनुकूल है। इस समय का आप भरपूर लाभ उठाएं। दोस्तों साथ ही साथ अब बात करें आज आपका व्यवसाय करियर कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। व्यवसायिक क्षेत्र में अनिर्णय की स्थिति रहेगी। जल्दबाजी में फैसला लेने से आपको बचना होगा, अन्यथा बड़ा नुकसान होने की भी संभावना आज हो सकती है। साथ ही साथ व्यापार धंधा आज अच्छा चलेगा। कारोबार विस्तार की योजनाएं बन सकती हैं जो आपके लिए भविष्य में लाभकारी सिद्ध होंगी। यात्रा पर भी आप आज जा सकते हैं। साथ ही साथ यात्राओं पर जाने से पहले आपको सावधानी बरतनी होगी। यात्रा पर आप जाएं तो सावधानी पूर्वक जाएं, दुर्घटना होने की भी संभावना पाई जाती है।
साथ ही साथ आपको बता दें, व्यवसाय धंधे में आर्थिक लाभ और नौकरी में आज तरक्की के योग रहेंगे। ग्रह नक्षत्रों के अनुकूल रहने से आज आपको आस्मिक धन लाभ के भी योग बन रहे हैं, लेकिन पैसों के लेन देन से आपको आज बचना होगा। सावधानी रखें आप पैसे को लेन देन में। साथ ही साथ अपनी योजनाओं के बारे में आप किसी के सामने ज्यादा कुछ ना कहें, अपनी योजनाओं को किसी के सामने ज्यादा जाहिर ना करें। आपकी गुप्त योजनाएं आपको काम में फायदा देंगी। इस समय कहीं से आपको अचानक लाभ भी मिलने की उम्मीद है। बस अपने निर्णय को ही मान्यता दें। पब्लिक डीलिंग के लिए कार्यों में आज आपको फायदा होगा। दोस्तों अब बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें, ज्यादा दिमागी काम करने से आज आपको सिर दर्द की समस्या उत्पन्न हो सकती है और साथ ही साथ पेट में गैस या फिर दर्द की शिकायत भी रह सकती है। ताजा फलों के जूस और खान पान में सफाई का आप विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों अब बात करें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, तो दोस्तों आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहने वाला है पांच और भाग्यशाली रंग रहने वाला है हरा। और दोस्तों साथ ही साथ अब बात करें आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, तो दोस्तों आपको बता दें आज आप पक्षियों के लिए दाना पानी की व्यवस्था करें, तो ऐसा करने से आपको धन लाभ होगा। आर्थिक स्थिति खराब चल रही है, आर्थिक स्थिति ठीक होगी, धन लाभ के योग बनेंगे, धन प्राप्ति के योग बनेंगे। साथ ही साथ आप क्या करें, आज आप गाय को रोटी पर गुड़ या फिर हल्दी के साथ घी रखकर खिलाएं। ऐसा करने से जीवन की परेशानियों का अंत होता है। और साथ ही साथ आप क्या करें, आप पीपल के वृक्ष पर आप जल चढ़ाएं। ऐसा करने से जीवन की परेशानियां खत्म होती हैं और आपको धन लाभ के भी योग बनेंगे, आपको लाभ होगा। और दोस्तों अब बात करें आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपको आपके भाग्य का 88% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।